हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, ये abstract algebra का लेक्चर नंबर सिक्स है। इससे पहले हम फाइव लेक्चर पढ़ चुके हैं, जिनमें हमने group, subgroup, normal group और इन सभी की डेफिनेशन, इन सभी के solved एग्जाम्पल एवं कुछ solved थ्योरम हमने इसमें पढ़ी थी। इसमें भी हम कुछ solved प्रॉब्लम ले रहे हैं। उससे पहले हम एक डेफिनेशन पढ़ते हैं। Let H be a subgroup of G. We define C H. C H का क्या है, जहाँ पे x belongs to G ऐसे एलिमेंट जो कि जी से हैं जिनके लिए एक्स एच बराबर एच एक्स है, for all H belongs to H, यानी एच के सभी एलिमेंट्स के लिए एक्स ग्रुप के या ग्रुप के ऐसे एलिमेंट जो कि कम्यूटेटिव हैं वो उनका सभी का जो सेट होता है वो सेंट्रलाइजर कहलाता है। तो सेंट्रलाइजर की यहाँ से डेफिनेशन हो गई। सी एच जो है वो सेंट्रलाइजर होता है। अब एक प्रॉब्लम है हमारे पास, प्रॉब्लम है सो दैट सी एच जो कि सेंट्रलाइजर है of centralizer of H equal to G if and only if H जो है सब सबसेट है जेड जी यानी centre of G. Z G क्या होता है, सेंटर ऑफ जी। इनकी डेफिनेशन क्या होती है ये हम सब पहले भी पढ़ चुके हैं, तो इसको प्रूव कर रहे हैं। लेट सी एच बराबर जी, हमने पहले सपोज कर लिया कि सी एच जो है वो जी है। अब हमें शो करना है कि इस कंडीशन में एच जो है वो सबसेट रहेगा सेंटर ऑफ जी का। तो यहाँ से सी एच बराबर जी है। Let H belongs to H be any element. Suppose हमने कर लिया कि एच कोई एक ऐसा एलिमेंट है, एक इसका एलिमेंट है एच का, then X belongs to G, H का अगर एलिमेंट है ये एच कोई, तो X belongs to G, C H की डेफिनेशन से X belongs, X belongs to C के लिए एक्स एच बराबर एच एक्स होगा ये। और X belongs to C H क्यों है फ्रेंड्स, क्योंकि सी एच बराबर हम जी लेके चल रहे हैं, तो ये हो गया यहाँ से एक्स एच बराबर एच एक्स, यानी any element H in in H commutes with all element of G. ये हो गया यानी कि एनी एलिमेंट एच जो कि एच कोई भी एलिमेंट होगा वो कम्यूट्स करेगा with all elements of G के साथ। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि एच जो है belongs to centre, centre of Z G है, यानी कि एच जो है कैपिटल एच जो है सेट जो एच है वो सबसेट है जेड जी का। अब इसका कन्वर्स पार्ट देखते हैं। Let H is subset of Z G. इस अब हमने ले लिया कि एच जो है वो सबसेट है सेंटर ऑफ जी का। तब तब हमें शो करना है कि सेंटर ऑफ एच बराबर जो है वो जी है। Let X belongs to G, अब हमने लिया कि एक्स कोई एलिमेंट है belongs to G. Since H is subset of Z G, H is subset of Z G, तो ये हमने मान लिया। अब अगर हम H Z Z H sorry H is subset of Z G ये हमारे पास दिया हुआ है हमारे पास, ईच ये है तो each element of H, H जो है वो सबसेट है जेड जी का, यानी सेंटर का। तो सेंटर की डेफिनेशन से इसका एलिमेंट एच का हर एलिमेंट जो है वो कम्यूट करेगा with element all element of G, क्योंकि इसकी डेफिनेशन से, जेड जी की डेफिनेशन, सेंटर की डेफिनेशन से। तो यहाँ से ये हमारे पास हो गया। तो यहाँ से हम कह सकते हैं एक्स एच बराबर H X for all H belongs to H. But ये क्या डेफिनेशन थी, एक्स एच बराबर H X for all H belongs to H, ये क्या थी, ये ये सेंट्रलाइजर की डेफिनेशन थी। तो यहाँ से हो गया X belongs to C H imply G is subset of C H. G जो है वो सबसेट है जी एच का, बट ये तो हमारे पास कहीं होता ही नहीं है कि जी जो सेट है उसमें से कुछ पार्ट होता है, जी सी एच जो सेंट्रलाइजर एच होता है, तो और ये, ये ऑब्वियस होता है कि हमारे पास सी एच जो होता है वो सबसेट होता है जी का। तो इन दोनों की हेल्प से हम कह सकते हैं जी जो है वो सी एच के इक्वल है। उसके बाद अब सेकंड प्रॉब्लम देखते हैं। Let H be a subgroup of a group G and N H बराबर ए बिलोंग्स टू जी, जहाँ पे A H A inverse equal to H. Prove that N H is a subgroup of G which contain H. Definite problem फिर से देखते हैं। Let H be a subgroup of group G, H जो है वो सब ग्रुप है जी का, एंड एन एच जो है ऐसे एलिमेंट्स का सेट है जिन ऐसे element A belongs to G के लिए जहाँ पे ए एच ए इनवर्स बराबर एच है, जिनके लिए ए एच ए इनवर्स बराबर एच हो रहा है। देन प्रूव करना है हमें एन एच जो है वो भी एक सब ग्रुप है जी और जो कि विच कंटेन एच, जो कि एच को कंटेन किए हुए है, एच जो सब ग्रुप है उसको कंटेन किए हुए है। तो हमें ये प्रूव करना है। अब चूँकि पहले पहले सो करेंगे एन एच जो है वो फाइन खाली एम्प्टी नहीं हो सकता। एम्प्टी क्यों नहीं हो सकता? N H not phi sub, N H not equal to phi subset of G as, क्योंकि ई एच ई इनवर्स यानी जो कि बेसिकली एच के एलिमेंट किस तरह से होंगे, suppose H one H two dot dot H N इस तरह से ले लें, तो E H dot E inverse, तो ये तो ई एच क्या होगा, एच डॉट ई इनवर्स बराबर कोई भी एलिमेंट एच के किसी भी एलिमेंट के लिए ये हो गया एच, और एच के एलिमेंट इस तरह से है तो ये हमारे पास नॉन एम्प्टी होगा, यानी ई एच ई इनवर्स तो एक इसमें एलिमेंट होगा ही होगा। ये हो गया हमारे पास। तो जो कि ई बिलोंग्स टू इम्प्लाई कर गए ऐसे ई बिलोंग्स टू ई जो है वो एन एच से, क्योंकि ये इक्वल टू एच है और एच के ऐसे एलिमेंट जिन जो कि इसके ए एच ए इनवर्स के को फॉलो कर रहे हैं वो एन एच में है, तो E belongs to N H हो गया। अब हमने सपोज किया कि ए और बी कोई दो एलिमेंट हैं एन एच के, तो उस कंडीशन में हमारे पास इस कंडीशन को फॉलो करेंगे, यानी ए एच ए इनवर्स बराबर H and B H B inverse बराबर एच, इस कंडीशन को फॉलो करेंगे। अब अगर हम देखें बी एच बी इनवर्स बराबर एच, इसको क्या लिख सकते हैं, अगर हम इस तरफ लेफ्ट हैंड साइड में बी इनवर्स ऑपरेट कराएं, राइट हैंड साइड में बी ऑपरेट कराएं, तो B inverse B H B inverse and B, तो यहाँ पे इधर इधर भी कराना पड़ेगा हमें इस साइड में, तो ये बी इनवर्स और इधर बी, तो बी इनवर्स एच बी, तो यहाँ से B inverse B H B inverse B बराबर B inverse H B, but B inverse B बराबर क्या होता है, E H B inverse B E, तो ई एच ई इनवर्स बराबर ई एच ई इनवर्स बराबर एच, तो एच बराबर बी इनवर्स एच बी, ये हो गया हमारे पास यहाँ से। अब अगर हम देखें, अब इसी में क्या कर रहे हैं, इसको हम एक लेके इसमें राइट हैंड साइड में ए ऑपरेट करा रहे हैं, राइट हैंड साइड में ए इनवर्स, तो ये हो गया हमारे पास ए एच ए इनवर्स बराबर A B inverse H B A inverse, ये हो गया हमारे पास। तो यहाँ से कह सकते हैं ए एच ए इनवर्स बराबर A B inverse H B A inverse, या इसको और क्या लिख सकते हैं, बी ए इनवर्स को क्या लिख सकते हैं, बेसिकली ए बी इनवर्स का अगर इनवर्स देखते हैं तो होता है हमारे पास बी इनवर्स का इनवर्स ए इनवर्स, या इसको लिख सकते हैं बी इनवर्स का इनवर्स क्या हो जाएगा बी और ए इनवर्स, ये हो सकता है। तो यहाँ से हमने बी ए इनवर्स था तो उसको हम लिख सकते हैं A B inverse H A B inverse, तो यहाँ से हो गया हमारे पास ए बी इनवर्स जो है वो भी बिलोंग्स टू एन एच कर रहा है। ए बी इनवर्स यानी हमने क्या लेके चले थे हम, ए और B belongs to N H, और जो कि हम पहले ही पढ़ चुके हैं, अगर ए बिलोंग्स टू एच कर रहा हो, बी बिलोंग्स टू एच कर रहा हो, देन अगर A B inverse belongs to H कर रहा हो तो एच जो होता है वो subgroup होता है। यहाँ पे हमने सिंपली एन लिया तो A belongs to N H एक सेट था, B belongs to N H दूसरा एलिमेंट था एन एच से, तो और A B inverse belongs to N H है, तो यहाँ से हम कह सकते हैं ए बी इनवर्स जो है वो भी एक subgroup होगा जी का। तो N H is a subgroup of G and since H belong H belongs to H है तो H H H H dot H inverse बराबर, क्योंकि ये एलिमेंट एच के हैं, ये एलिमेंट एच के, तो क्लोजर प्रॉपर्टी से ये हो जाएगा हमारे पास इक्वल टू एच ए, यानी कि यहाँ से हम कह सकते हैं चूँकि एच ए बराबर H, A belongs to H E T C, यानी ए बिलोंग्स टू अगर एच हो तो उस कंडीशन में एच ए बराबर एच होता है, तो उसी कंडीशन उसी से हमारे पास, क्योंकि एच ए अगर इसको देखें तो उसमें एच बिलोंग्स टू एच है तो ये एच डॉट एच इनवर्स, फिर ये भी हमारे पास एच है तो एच हो गया ये इक्वल टू एच, इस इस डेफिनेशन से ही हो गया।
तो यहाँ से हो गया we find H belongs to N H showing that H is subset of N H. तो एच जो हो गया वो सबसेट हो गया हमारे पास। बेसिकली हमें एन एच जो है subgroup शो करना था, जो कि यहीं पे हमारे पास शो हो गया। उसके बाद सेकंड प्रॉब्लम हमारे पास, suppose that H is a subgroup of group G, so that whenever H A not equal to H B then A H not equal to B H. अगर prove that G H G inverse subset of H for all G belongs to G, ये कह रहा है हमारे पास सपोज करो कि एच जो है वो एक subgroup है जी का, एंड जब भी हमारे पास H A not equal to H B होता है तब A H not equal to B H होता है। तो हमें शो करना है जी एच जी इनवर्स जो है वो सबसेट ऑफ एच है for all G belongs to G. तो इसको अगर हम दूसरे तरीके से पढ़ना चाहें, it is given that H A not equal to H B then A H not equal to B H, thus if A H equal to B H, अगर हमारे पास A H equal to B H होता तो उस कंडीशन में H A equal to H B होता है। यानी जब, जब H A not equal to H B है तो A H not equal to B H है, तो इसका अपोजिट पार्ट क्या हो जाएगा, जब A H equal to B H है तो H A equal to H B होगा। अब हम क्या कर रहे हैं, now let G belongs to G. अब एक एलिमेंट ले लिया हमने जी जो कि ग्रुप का एलिमेंट है, एच जो है वो subgroup एच का एलिमेंट है, be any element then G inverse H dot H बराबर जी इनवर्स, इसको क्या लिख सकते हैं, जी इनवर्स एच, यानी हमें अगर ये शो करना चाहें जी और एच के लिए हम जी इनवर्स एच देख रहे हैं, तो ये हम जी इनवर्स एच को क्या लिख सकते हैं, जी इनवर्स कम एसोसिएटिव प्रॉपर्टी से H dot H, but H dot H क्या है हमारे पास, ये एच है क्योंकि एच जो एलिमेंट एच का ये तो जी इनवर्स एच ये हो गया हमारे पास। अब जब ये है तो हमारे पास फर्स्ट कंडीशन क्या है, जब ए एच बराबर B H then H A बराबर एच बी, तो यहाँ से हम कह सकते हैं जी इनवर्स एच बराबर एच है, तो इसको हम लिख सकते हैं एच जी इनवर्स एच। तो ये हो गया हमारे पास एच जी इनवर्स एच बराबर क्या होगा, एच जी इनवर्स। बेसिकली ये हमारे पास इसके इक्वल इक्वल था, तो इस पर इस थ्योरम का हेल्प से हम कह सकते हैं कि ये हमारे पास एच जी इनवर्स एच बराबर क्या होगा, एच जी इनवर्स। तो ये हो गया हमारे पास। अब जी इनवर्स एच को क्या लिख सकते हैं हम, G inverse H dot G inverse का भी इनवर्स बिलोंग्स टू एच, यानी कि बेसिकली ये हमारे पास जो हमने एक थ्योरम पढ़ी थी इससे पहले, वो कुछ इस तरह से थ्योरम थी हमारे पास, ए एच बराबर एच हो तो उस कंडीशन में ए एच ए इनवर्स बराबर एच होता है। ये हमने एक थ्योरम पढ़ी थी प्रीवियस वीडियो में, वहाँ से हमने ये उठाया है। तो ये हो गया हमारे पास।
G inverse H G belongs to H, for all H belongs to H. यहाँ से हम कह सकते हैं जी इनवर्स एच जी जो है वो सबसेट है एच का। तो इस तरह से ये हमारे पास जी इनवर्स एच जी जो है सबसेट ऑफ एच जो कि हमें शो करना था। उसके बाद अगर नेक्स्ट प्रॉब्लम है हमारे पास, इफ जी बराबर एच थ्री एंड एच बराबर I one three, write all the left coset of H in G. जब जी बराबर एच थ्री है तो एच थ्री के बाकी एलिमेंट्स क्या होंगे? जो बाकी एलिमेंट्स होंगे फ्रेंड्स वो होंगे one two, one three two, one two three, one three two three, I, इस तरह से जो भी सारे एलिमेंट होंगे उनका हमें मल्टीप्लाई करके लिख देंगे तो हमारे पास लेफ्ट, लेफ्ट कोसेट हो जाएंगे। तो इस तरह से लेफ्ट कोसेट और राइट कोसेट निकाल सकते हैं सिंप्लिसिटी, सिंपली। उसके बाद नेक्स्ट डेफिनेशन है हमारे पास, let H and K be two subgroup of a group G, we define H K बराबर H K, H belongs to H and K belongs to K, then H K will be a non empty subset of G called the complex of H and K. H K अगर इस तरह से डिफाइन है जहाँ पे एच का, एच के मल्टीप्लाई जो होता है, एच का एलिमेंट, पहला एलिमेंट एच से होता है, दूसरा एलिमेंट के से होता है, तो उस कंडीशन में हम एच के जो होता है वो Complex ऑफ एच के कहलाता है। अब यहाँ पे हमारे पास एक थ्योरम है जो कि Complex ऑफ एच के से रिलेटेड है। यह है एच के, Complex ऑफ एच के जो है वो एक subgroup होगा जी का if and only if H के बराबर के एच हो, तो उस कंडीशन में हमारे पास ये subgroup होगा, अदरवाइज ये subgroup नहीं होगा। तो let H K be a subgroup, if and only if की कंडीशन है, तो हम पहले हमने ले लिया कि एच के जो है वो subgroup है, तब हम, तब हम शो करेंगे एच के इक्वल टू के एच है। Let H K be a subgroup, we show H के बराबर K H. Let X belongs to H K, यानी कोई एलिमेंट ले लिया जो कि इसका एलिमेंट है, बी एनी एलिमेंट, तो ये इसका एलिमेंट है चूँकि subgroup है तो एक्स इनवर्स भी इसका एलिमेंट होगा एच के का, क्योंकि ये subgroup है और पहले ही हमने subgroup माना है, तो X inverse belongs to H K, ये हो गया। तो एक्स इनवर्स को भी किस तरह से लिख, लिख सकते हैं हम, H dot K, for some H और फॉर सम के, यानी किसी एक्स इनवर्स क्योंकि जो एच के का एलिमेंट है तो इस फॉर्म में लिखा जा सकता है एच और के के मल्टीप्लाई के फॉर्म में, यानी एक एच होगा, एच का एलिमेंट होगा या के का एलिमेंट होगा, तो एच के के लिए लिख सकते हैं। तो एक्स बराबर क्या लिख सकते हैं, इससे ये हो गया हमारे पास एक्स इनवर्स बराबर एच के, बट अगर हम इनवर्स का भी इनवर्स निकालें तो एक्स आ जाता है, तो इसका इनवर्स ये होगा एच के का इनवर्स, बट इसका अगर इनवर्स की डेफिनेशन से ये होगा के इनवर्स एच इनवर्स, जो कि के किससे डिफाइन, के जो है वो एलिमेंट है के का, और एच जो एलिमेंट है वो है एच का। तो यहाँ से ये जो होगा K inverse H inverse belongs to K H, तो यहाँ से हो गया हमारे पास एच के जो है वो सबसेट ऑफ के एच है, क्योंकि हमने एच के का एक सबसेट लिया था और वो के एच में डिनोट कर शो कर दिया। अब अगर इसी तरह हम के एच का एलिमेंट लें, Y belongs to K H, और सिमिलरली जैसे यहाँ पे हम गए थे उसी तरह से हम यहाँ जाएंगे Y belongs to K H, तो वाई इनवर्स भी एलिमेंट होगा के एच का, Y belongs to K H होगा क्योंकि के एच जो है subgroup है। ये हो गया हमारे पास। तो यहाँ से हमारे पास सिंपली ये हो गया y belongs to H K, तो चूँकि ये subgroup है तो वाई इनवर्स सिंपली जैसे इसमें गए थे यहाँ से हो गया, तो यहाँ से जो हो गया हमारे पास H K Y belongs to H K, H K is subgroup, तो यहाँ से हो गया K H subset of H K, तो यहाँ से हो गया के एच जो है वो सबसेट है एच के, तो यहाँ से हो गया हमारे पास कि ये अगर एच के subgroup है तो उस कंडीशन में एच के बराबर के एच होगा। ये हो गया हमारे पास। अब हम ले रहे हैं कि हमारे पास ये कंडीशन होल्ड कर रही है, यानी एच के बराबर के एच है, तब हमें शो करना है एच के जो है वो एक subgroup है, तो ये हमें शो करना है। तो A B belongs to H K, B any element. अब हम ले लें ये जो है ए और बी दो एलिमेंट है एच के के, तो ए को एच के के फॉर्म में लिख सकते हैं, बी को भी लिख सकते हैं। तो ए को लिख दिया हमने एच वन के वन और बी को लिख दिया H two K two, for some H one H two जो है बिलोंग्स टू एच कर रहे हैं और K one K two belongs to K है। तो यहाँ से हम ए बी इनवर्स अगर लिखना चाहें तो ये हो जाएगा H one K one dot H two K two का इनवर्स, तो ये हो जाएगा H one K one K two inverse H two inverse, तो ये हो गया H K one K two inverse H two inverse. अब फ्रेंड्स यहाँ पे अगर हम देखें K one K two inverse H two, K one और के टू क्या है एलिमेंट, ये हमेशा के के एलिमेंट है और ये एच टू जो है एच का एलिमेंट, तो ये बिलोंग्स टू एच के करेगा। एच के क्यों करेगा, basically belongs to basically K H करेगा, के एच, पर के एच क्या है, के एच जो है इक्वल टू एच के है, तो हम यहाँ से कह सकते हैं ये बिलोंग्स टू एच के, ये बिलोंग्स टू एच के भी कर रहा है क्योंकि के, K H belongs equal to H K है। और इस, इस तरह से हम कह सकते हैं कि K one K two inverse H two inverse belongs to equal to H K, यानी कोई एलिमेंट एच का एलिमेंट होगा, कोई बिलोंग्स और के का एलिमेंट होगा, क्योंकि K one K two inverse ये हमने यहाँ पे शो कर लिया कि ये एच के से बिलोंग करेगा, तो इसको एच डॉट के की फॉर्म में लिख सकते हैं, for some H belongs to H and K belongs to K. तो ये हो गया हमारे पास। तो यहाँ से हम कह सकते हैं A B inverse equal to, अब यहाँ से हो गए ये हमारे पास हो गए के टू के इनवर्स, अब यहाँ से हम कह सकते हैं A B inverse equal to H one dot H K, H one dot H K, तो यहाँ से हो गया H one dot H dot K, जो ये जो एलिमेंट है हमारे पास, बेसिकली हमने ये क्या किया है, ए बी इनवर्स ना लिख के इसको अगर हम लिखें कि ये एलिमेंट जो है एच के से डिफाइन है। अब हमें शो करना है कि पूरा एलिमेंट यानी एच का मल्टीप्लाई, तो एच के मल्टीप्लाई भी कर देंगे इसमें, तो ये एलिमेंट एच के का है तो एच डॉट एच के का एलिमेंट हो जाएगा, बट एच जो एच डॉट एच जो है वो भी एक एच का एलिमेंट होगा, तो एच डॉट के इस फॉर्म में लिख सकते हैं। तो ये हमारे पास पूरा हो गया कि H K one K two एच टू इनवर्स जो है वो बिलोंग्स टू एच के कर रहा है। तो यहाँ से हो गया हमारे पास यानी कि ए बी इनवर्स, यानी ए एच वन के वन था और बी इनवर्स ए और बी वन जो, जो कि हम ये यहाँ से लेके चले थे, ये बिलोंग्स टू एच के कर रहा है। तो ये हम कैसे यहाँ से हम कह सकते हैं कि ये जो सेट था एच के जो सेट है वो भी एक subgroup है। अब नेक्स्ट थ्योरम हमारे पास, if H and K are finite subgroup of group G then order of H K equal to order of H dot order of K divided by order of H intersection K, ये हमें शो करना है। तो फ्रेंड्स इसमें हमें लैग्रांज थ्योरम की हेल्प की जरूरत पड़ेगी, लैग्रांज थ्योरम जो कि हम अपनी लास्ट वीडियो में हम पढ़ चुके हैं। Let D equal to H intersection K, हमने सपोज कर लिया कि डी जो है वो एच इंटरसेक्शन के है। अब चूंकि हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि दो subgroup का इंटरसेक्शन जो होता है वो subgroup होता है, तो डी जो है वो भी एक subgroup होगा। और चूंकि ये इसका subgroup है, ये हम, हमने क्या पढ़ा था, डी जो है अगर एच एंड के टू दो subgroup है ऑफ जी के, तो एच इंटरसेक्शन के भी एक subgroup होगा जी का, तो ये इसका subgroup होगा। एच जो है वो भी एक subgroup होगा, सॉरी एच इंटरसेक्शन के अगर डी मान लें तो डी भी एक subgroup होगा एच का, डी भी एक subgroup होगा जी का, और डी भी एक subgroup होगा जी का, एंड डी एच का भी, के का भी एंड जी का भी, सभी का subgroup होगा। तो यहाँ से हम बाय लैग्रांज थ्योरम, लैग्रांज थ्योरम की हेल्प से हम के को किस तरह से लिख सकते हैं, के को लिख सकते हैं D K one union D K two dot dot union D K L, ये लिख सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास डी के टी ले लो, हम डी के टी ले लिया तो लैग्रांज थ्योरम की हेल्प से ही, तो ये हमारे पास अगर ऑर्डर की बात करेंगे तो ऑर्डर ऑफ के बराबर ऑर्डर ऑफ के बराबर order of K one order of K two, order की बात करेंगे तो ऑर्डर ऑफ के बराबर order of D K one plus order of D K two plus dot dot order of D K T, ये हो गया। अगर इसका ऑर्डर हम <coughs> चूँकि सभी जो राइट कोसेट है लेफ्ट कोसेट होता है, राइट कोसेट और लेफ्ट कोसेट ये है हमारे पास, राइट कोसेट सभी का ऑर्डर सेम होता है, तो इसको हम अगर ये टी टाइम है तो टी डॉट बेसिकली ये ऑर्डर ऑफ इसका अगर order of D K one लिख लें इसको प्लस ऑर्डर ऑफ इसका भी सेम होगा तो order of D K one plus D K two को भी डी के वन लिख लिया क्योंकि ऑर्डर सभी का राइट कोसेट का सेम होता है, प्लस ये के टी टाइम तक, तो ये हो गया हमारे पास T dot order of D K one या ऑर्डर ऑफ या टी बराबर order of K upon order of D K one, ये हो जाएगा हमारे पास। तो यहाँ से हम और जो कि ऑर्डर ऑफ डी के वन जो होता है ऑर्डर ऑफ डी के इक्वल होता है, राइट कोसेट का ऑर्डर भी ऑर्डर ऑफ डी होता है, तो यहाँ से टी बराबर लिख सकते हैं order of K upon order of D. ये हो गया हमारे पास। अगेन एच के बराबर क्या होता है, एच के बेसिकली क्या होता है, एच ऐसे मल्टीप्लाई एंड, एंड आई बराबर टी बराबर वन टू टी, आई बराबर सॉरी टी बराबर वन टू सॉरी आई बराबर one two T D K I, and since D is subset of H, जो डी जो है वो सबसेट है एच का, तो H D equal to H, ये हो गया हमारे पास। यानी सा, सारे राइट कोसेट, ये जो प्रॉपर्टी है ये कहाँ से हमारे पास, ये प्रॉपर्टी हमारे पास के को क्या लिख सकते हैं, एक हमने थ्योरम पढ़ी थी, अगर हमारे पास जी एक ग्रुप है, एच एक subgroup है, तो अगर हम उसके सारे राइट cosets को लिख दें, A H one, A H sorry A, A one, A one H plus और A two H, A three H, सभी डिस्टिंक्ट राइट कोसेट को लिख दें, वो इनका यूनियन जो होता है जी के बराबर होता है, इनका यूनियन जो होता है वो जी के बराबर होता है, ये पढ़ी थी हमने। तो इसी की प्रॉपर्टी की हेल्प से इसको हम लिख सकते हैं, के को हम लिख सकते हैं कि ये सारे इसके यूनियन का यू, सभी राइट कोसेट का यूनियन है हमारे पास, ये हो गया हमारे पास। तो एच के को लिख सकते हैं आई बराबर one two T H dot K I, ये हो गया क्योंकि हमारे पास ये डी के आई जो है बेसिकली डी होता है, तो ये हो गया ऑर्डर ऑफ ये H K one union H K two union dot dot union of H K T. Now no two of H K one H K two H K I can be equal, क्योंकि अगर ये इक्वल हैं तो उस कंडीशन में हमें एच के आई बराबर एच के जे मिलेगा for some I and J. तो उस कंडीशन में हम देखेंगे अगर के सपोज के जे इनवर्स का दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दे तो H K I K J inverse equal to H, यानी K I dot K J inverse belongs to H. तो ये हो गया K I dot K J inverse belongs to H intersection K, K one K J inverse belongs to D, यानी डी के आई बराबर डी के जे, डी के आई बराबर डी के जे हो जाता है, बट डी के आई बराबर डी के जे हो नहीं सकता क्योंकि ये हम डिस्टिंक्ट राइट कोसेट लिए लिए हुए हमें, जो कि ट्रू नहीं है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं ऑर्डर ऑफ एच के बराबर order of H K one plus order of H K two plus dot dot order of H K I, जो कि एच के वन का सभी का ऑर्डर क्या होगा, ऑर्डर ऑफ एच के इक्वल होगा, क्योंकि ये हमारे पास राइट कोसेट है एच के, तो ये order of H order of H order of H ये हो गया। सपोज टी टाइम है तो ये हो गया T dot order of H, तो ये हो गया हमारे पास order of H dot order of K divided by order of H intersection K. यहाँ से ये हो गया हमारे पास, क्योंकि ऑर्डर ऑफ एच के जो है T dot order of H है, तो ऑर्डर ऑफ ये हो गया हमारे पास ऑर्डर ऑफ एच के बराबर T dot order of H.
बट टी की वैल्यू तो हम पहले ही निकाल चुके हैं, order of K dot upon order of D, तो ये हो चुका है हमारे पास order of H dot order of K upon order of H intersection K, जो कि हमें प्रूफ करना था। अब फ्रेंड्स नेक्स्ट प्रॉब्लम है हमारे पास, let H be a non empty subset of a group G. Define है इस तरह से कि एच इनवर्स जहाँ पे रहे, H inverse belongs to G, जहाँ पे एच जो है एलिमेंट है एच का। Then show that if H dot H inverse is subset of H, then H is a subgroup of G. Second, if H dot H is subset of H and H inverse is subset of H, then H is subgroup of G. Third, if H is a subgroup of G, then H dot H equal to H and H dot equal to H inverse and H dot H inverse equal to H. ये और फोर्थ है हमारे पास, if H and K are two subgroup of G, then H K inverse equal to K inverse H inverse. तो इनको हमें प्रूव करना है। तो फर्स्ट प्रूव पढ़ते हैं, let A B belongs to H. हमने सपोज किया कि ए बी और बी जो है वो दो एलिमेंट है एच के। अब चूँकि एच जो है वो एक सब ग्रुप है, क्योंकि बिलोंग्स टू एच, तो एच इनवर्स यहाँ से हमारे पास, इसके लिए हम बी को किस तरह से लिख रहे हैं, A belongs to H, B inverse जो है वो ऑटोमेटिकली, क्योंकि एच इनवर्स इस तरह से डिफाइन है तो B inverse belongs to H inverse. तो यहाँ से हमारे पास होगा A B inverse belongs to H dot H inverse, या A B inverse belongs to H dot H inverse is subset of H, क्योंकि ये हमारे पास दिया हुआ है H dot H inverse subset of H है, तो यहाँ से हो गया A B inverse belongs to H, तो A B inverse belongs to H हो गया, तो यानी ए बी इनवर्स जो है, यानी ए बी, ए और बी दो, दो एलिमेंट थे एच के, तो उस कंडीशन हम कह सकते हैं एच जो है वो सब ग्रुप है जी का। थर्ड सेकंड है हमारे पास, if A B belongs to H then A dot B belongs to H dot H, क्योंकि डेफिनेशन से दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे, ए बी एलिमेंट है एच का और बी का एलिमेंट है एच का, तो ए डॉट बी भी एलिमेंट है, जो कि अभी हमने कॉम्प्लेक्स की डेफिनेशन पढ़ी थी, तो ये हो गया ए डॉट बी एलिमेंट है एच डॉट एच का, बट एच डॉट एच जो है वो सबसेट है एच का, तो ये हो गया, यानी ए बी जो है एलिमेंट है एच का, यानी A B belongs to H, closure property हो गई। अब हम inverse property again A belongs to H, A inverse इस, इस डेफिनेशन से बिलोंग्स टू एच इनवर्स, और ये हमारे पास क्या है, H inverse is subset of H, तो यानी A inverse is also belongs to H. जब A inverse is also belongs to H हो गया हमारे पास, तो यहाँ से कह सकते हैं एच जो है वो है सब ग्रुप ऑफ जी, क्योंकि, क्योंकि क्लोजर और इनवर्स प्रॉपर्टी होल्ड करने पे हम उसको ग्रुप बोल देते हैं, क्योंकि हमने पहले थ्योरम्स में पढ़ चुके हैं। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास let X belongs to H H, ये हो गया लेट एक्स बिलोंग्स टू, हमने एच एच ले लिया, तो एच और एच है तो जो एक्स को किस तरह से लिख सकते हैं, ए डॉट बी, जहाँ पे ए बिलोंग्स टू एच होगा, बी बिलोंग्स टू एच होगा।
और चूँकि एच जो है वो एक subgroup है, एच जो है वो subgroup दिया हुआ है, if H is a subgroup of G, तो A B belongs to H imply A और बी दो एलिमेंट है एच के, तो क्लोजर प्रॉपर्टी से A dot B belongs to H, तो ये हो गया हमारे पास इम्प्लाइज कि एक्स बिलोंग्स टू भी एच है, क्योंकि ये हमने सिंपली एलिमेंट लिए थे, हमने एक्स को एच एच का एलिमेंट लिया था और ए और बी जो है एच के एलिमेंट, तो क्लोजर प्रॉपर्टी से A B belongs to H हो गया, तो यानी कि एक्स बिलोंग्स टू एच हो गया, यानी कि यहाँ से हो गया हमारे पास एच डॉट एच जो है वो सबसेट है एच का। Again H belongs to H, तो एच डॉट ई बराबर क्या होगा, वो भी चूँकि ई जो है वो भी एक आइडेंटिटी एलिमेंट होगा, क्योंकि एच जो है वो subgroup है, तो H dot E belongs to H H imply H is subset of H H. Hence चूँकि यहाँ से हमारे पास H H is subset of H हुआ था, यहाँ से H is subset of H H हुआ है, तो यहाँ से कह सकते हैं H H equal to H है हमारे पास। दोनों, इन दोनों का Complex जो है वो एच के इक्वल है, एच का एच डॉट एच यानी दोनों एच का Complex जो है वो एच के इक्वल है, इक्वल है। आगे अब हमने ले लिया now x belongs to H, तो एक्स बिलोंग्स टू एच, तो एच, एच इनवर्स की डेफिनेशन से यहाँ से हमारे पास x inverse belongs to H जो है, क्योंकि एक्स जो एच जो है फिलहाल तो यहाँ पे subgroup है, थर्ड में जो है subgroup है, तो एक्स इनवर्स भी बिलोंग्स टू एच करेगा, तो एक्स इनवर्स का भी इनवर्स जो है वो एक्स इनवर्स की डेफिनेशन से, इसकी डेफिनेशन से हम कह सकते हैं एक्स इनवर्स का भी इनवर्स जो है belongs to H inverse, implies x belongs to H inverse. तो यहाँ से हो गया हमारे पास एच जो है वो सबसेट है एच इनवर्स का, एंड ए बिलोंग्स टू अगर एच इनवर्स है, A belongs to H inverse है, तो ए बराबर B inverse some for some B belongs to H. तो ए को हम क्योंकि यहाँ से हम अगर एच की डेफिनेशन देखें या इसका इनवर्स निकालें तो ये हमारे पास ए का इनवर्स, इसका इनवर्स निकालें या एच का हम ये कहें कि एच जो है ए बिलोंग्स टू एच है, तो उस कंडीशन में हमारे पास ये किसी एलिमेंट के लिए इक्वल होगा, तो वो हो जाएगा A equal to B inverse, और बी जहाँ पे एच का एलिमेंट होगा, but B belongs to H and B inverse belongs to H, क्योंकि एच जो है वो सबसेट है ऑलरेडी, तो इम्प्लाई कर गया कि ए बिलोंग्स टू ए जो है वो भी आल्सो बिलोंग्स टू एच कर रहा है, यानी कि एच इनवर्स जो है वो सबसेट है एच का, and hence H equal to H inverse. ये हो गया हमारे पास। अब हमारे पास फोर्थ है वो है if H K are subgroup of G then H K inverse equal to K inverse H inverse, ये हमें शो करना है। तो इसके लिए let x belongs to H K inverse, यानी एक एलिमेंट ले लिया हमने एक्स जो कि एच के इनवर्स का है, इम्प्लाई कर गया कि एक्स बराबर एक्स बराबर Y inverse where Y belongs to H K, यानी कि एक्स जो है वो एच के इनवर्स का एलिमेंट है, तो उसको हम किस तरह से लिख सकते हैं, एक्स को वाई इनवर्स की फॉर्म में लिख सकते हैं, वेयर वाई बिलोंग्स जो करेगा वो एच के से करेगा।
तो ये हो गया y belongs to H K imply y जो है वो एलिमेंट किस तरह से लिख सकते हैं, एच डॉट के, यानी जहाँ पे एच बिलोंग्स टू एच का होगा, के बिलोंग्स टू के का एलिमेंट है। तो वाई इनवर्स बराबर क्या होगा, के इनवर्स एच इनवर्स बिलोंग, यानी कि के इनवर्स एच इनवर्स जो कि बिलोंग्स कर रहा है के इनवर्स एच इनवर्स से, ये के इनवर्स एच इनवर्स का एलिमेंट है। तो x belongs to H, x belongs to के इनवर्स एच इनवर्स और that H K inverse is subset of के इनवर्स एच इनवर्स, ये हो गया हमारे पास। अब इससे अगेन इसके हम क्या, क्या, क्या कर रहे हैं, एक्स को ले रहे हैं हम के इनवर्स एच इनवर्स का एलिमेंट, तो इसका लिया है तो एक्स को क्या किस फॉर्म में लिख सकते हैं, ए डॉट बी की, जहाँ पे ए जो होगा के इनवर्स से बिलोंग करेगा, बी जो है एच इनवर्स से बिलोंग करेगा। तो यहाँ से हमारे पास ये हो गया, ए जो है के इनवर्स से बिलोंग करेगा, बी जो है एच इनवर्स से बिलोंग करेगा, for some H belongs to H and K belongs to K के लिए ये हो गया। तो यहाँ से हमारे पास एक्स, इसलिए एक्स जो है वो क्या है, के इनवर्स डॉट एच इनवर्स के फॉर्म में लिख सकते हैं, तो या एच के इनवर्स बराबर वाई इनवर्स की फॉर्म में लिख सकते हैं, वेयर वाई बराबर एच के बिलोंग्स टू एच के, यानी वाई इनवर्स जो है belongs to H K inverse implies X belongs to H K का इनवर्स। तो यहाँ से हो गया हमारे पास के इनवर्स एच इनवर्स जो है वो सबसेट हो गया एच के इनवर्स का। तो यहाँ से हम कह सकते हैं एच के जो है वो के इनवर्स एच इनवर्स के इक्वल है। फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम साइक्लिक ग्रुप से रिलेटेड लेक्चर पढ़ेंगे। Thank you friends.